Good morning all of you. Good morning BSc BA 3rd year and BSc 2nd year medical and non-medical students. Today आज अपने एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है Beer Lambert law. सबसे पहले Beer law के बारे में पढ़ेंगे। Beer law ने क्या बोली, Beer ने क्या बात बोली। Lambert की बात कंप्लीट होगी, Lambert law हम कर चुके हैं विद इन टू लेक्चर में, जिसका लेक्चर नंबर Lambert का पार्ट फर्स्ट और Lambert का पार्ट सेकंड मैं करवा चुका हूं बच्चों। कैसे हो बच्चों सारे जने? बढ़िया। वो दोनों लेक्चर आपको समझ में आ गए? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में। लेक्चर नंबर उसका था एक तो, एक तो पार्ट फर्स्ट है, एक पार्ट सेकंड है Lambert law का। Lambert law का पार्ट सेकंड बहुत कम बच्चों ने में लगाया है, तो बच्चों वो सारे class को लगाओ फटाफट। सिर्फ आधे घंटे की बात है, मैंने सिर्फ आपको बोला है कि सिर्फ सुनना है आपको। class जैसे शुरू हो जाती है आपको सुनना है, सुनते ही आपको चीज़ें सारी याद हो जाएंगी। मैं करवाई इस तरीके से रहा हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें याद हो जाएं। बच्चों एक बात और, आपको कोई डाउट लगता है, आपको कोई सजेशन लगता है कि sir को ये सुझाव दें कि sir ये चेंज करो आपके लेक्चर में, ऐसी चीज़ें लेकर के आओ, तो बी फ्रैंकली आप मुझे कमेंट सेक्शन में, बी फ्रैंकली आप मुझे व्हाट्सएप पे बता सकते हो बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपकी अपनी class है, आप मुझे बता सकते हो। तो Lambert law कंप्लीट हुआ, जिसका Lambert law पेंडिंग पड़ा है वो दो लेक्चर में मैंने करवाया है, वो आप कर लो जा करके। अब Beer law करने जा रहे हैं। ये ना बच्चों Beer Lambert law हर साल काम आते हैं, या आप जो मर्जी class में हो जाओ Beer Lambert law आपको मिलेगा मिलेगा, चाहे आप एमएससी में जाओ, चाहे आप, चाहे आप फिजिक्स में जाओ, चाहे आप BSc के प्रैक्टिकल में जाओ, तो BSc के प्रैक्टिकल में आ जाता है ये। हालांकि BSc के प्रैक्टिकल में ये करवाते नहीं, थोड़ा सा ये कॉस्टली पड़ता है, तो कई कॉलेज वाले करवाते हैं, कई कॉलेज वाले नहीं करवाते इसको। तो बच्चों बात करने जा रहे हैं, अब Beer ने क्या बता-, बात बताई। Beer ने क्या किया, एक ट्यूब्स ले ली, ये एक कलरफुल ट्यूब्स है। कैसी ट्यूब्स है? एक कलरफुल ट्यूब्स है, उसके अंदर क्या भर दिया, सॉल्यूशन भर दिया। सॉरी, ये जो ट्यूब है ये ग्लास की ट्यूब है, एक स्पेशल ग्लास की ये ट्यूब बनी होती है और बहुत महंगी आती है, और इसके अंदर एक कलरफुल सॉल्यूशन भर दिया जाता है, जैसे के एम एन ओ फोर भर दिया। अगर आपने कलरफुल सॉल्यूशन नहीं भरा ना, इसके अंदर कलरफुल सॉल्यूशन नहीं भरा, तो ये लाइट को एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा। यहाँ से सोर्स ऑफ लाइट आ रही है, क्या आ रही है, यहाँ से लाइट का सोर्स आ रहा है, यहाँ से एक मोनोक्रोमेटिक लाइट आ रही है। यहाँ पर जो सॉल्यूशन भरा है मैंने, मान लो के एम एन ओ फोर का भर दिया, के एम एन ओ फोर, जो कि कैसा रंगीन विलयन है, जो कि कलरफुल सॉल्यूशन है, है ना। अब देखते हैं ये कितनी इंटेंसिटी को गेन करता है, एब्जॉर्ब करता है। तो Beer ने, Beer law एक्चुअली डील करता है कि कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब हुई और कितनी एनर्जी ट्रांसमिट हुई। Beer law इस बात से डील करता है कितनी, अ, जो है इंटेंसिटी वाली लाइट जो है वो ट्रांसमिटेड हुई और कितनी लाइट जो है वो इंसिडेंट हुई या एब्जॉर्ब हुई।
इनके बारे में ये बताता है। सपोज करो एक ट्यूब है और काफ़ी सेंसिटिव ट्यूब होती है ये वाली, स्पेशली ग्लास मटेरियल से ये बनी होती है। अब इसमें जैसे ही मैं सोर्स ऑफ लाइट रखूंगा तो यहाँ से आपको पता है मैं एक मोनोक्रोमेटिक लाइट दूंगा। मोनोक्रोमेटिक लाइट को जैसे ही अपने रेडिएट करेंगे तो यहाँ पर लाइट एब्जॉर्बिंग सॉल्यूशन पर लेकर के आएंगे, वो एक कलरलेस सॉल्यूशन ही होना चाहिए। बच्चों ध्यान रखो इस बात को। यहाँ से जैसे ही मैं, मैं मोनोक्रोमेटिक लाइट को इंसिडेंट करूँगा तो यहाँ से मोनोक्रोमेटिक लाइट जैसे ही इंसिडेंट होगी तो ये लाइट इंसिडेंट होने के बाद एब्जॉर्प्शन शो तभी करेगी जब ये सॉल्यूशन कलरफुल होगा। अगर ये सॉल्यूशन कलरफुल नहीं है तो ये कभी भी इंटेंसिटी वाली लाइट को या एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं करता। तो ऐसा सॉल्यूशन लेकर के आएंगे बच्चों जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के दोनों कलरफुल और लाइट को एब्जॉर्प्शन दिखाएं, है ना। उसी अब हमने क्या किया, एक मोनोक्रोमेटिक वाली लाइट, लाइट लेकर के आते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया, लैम्डा की वैल्यू मैंने फिक्स कर दी। लैम्डा का मतलब क्या होता है, वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य, जो कि एनर्जी से जुड़ा हुआ है। जैसे ही आपने लैम्डा की वैल्यू फिक्स कर दी, इसका मतलब आपने एनर्जी की वैल्यू फिक्स कर दी, ठीक है, आपने एनर्जी की वैल्यू फिक्स कर दी। उसके बाद देखने जा रहे हैं बच्चों, आपने वैल्यू, ठीक है ना, लैम्डा की वैल्यू क्या कर दी आपने, फिक्स कर दी। लैम्डा की वैल्यू फिक्स कर दी तो let us fix a wavelength, हमने ये मान करके चल रहे हैं कि हमने वैल्यू फिक्स कर दी है उसकी। अब जैसे ही इस पे फोटोन इंसिडेंट हो रहे हैं, लाइट इंसिडेंट हो रही है पर मीटर स्क्वायर एरिया में, पर सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में, लाइट जैसे ही इंसिडेंट हो रही है तो हम ये चेक कर रहे हैं कि वन सेकेंड में, वन सेकेंड में कितने फोटोन यहाँ पर गिरे, कितने फोटोन, कितने फोटोन यहाँ पर इंसिडेंट हुए, उसको बोलते हैं इंटेंसिटी। अगर मैं बोलता हूँ कि 50 फोटोन पर सेकंड गिरे हैं तो वो उसकी इंटेंसिटी है। मैं कह रहा हूँ कि अब 50 फोटोन के बजाय 60 फोटोन उसके अंदर इंसिडेंट हो रहे हैं, इसका मतलब उसकी इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही है, तीव्रता बढ़ रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो एनर्जी बढ़ रही है। एनर्जी के अगर आप जितनी मर्जी लाइट को इंसिडेंट करवा लो, यहाँ पर एनर्जी कांस्टेंट है, लैम्डा की वैल्यू कांस्टेंट है, तो एनर्जी से बिहाफ पे नहीं देखना आपने, आपने देखना इंटेंसिटी। इंटेंसिटी का मतलब ये है कि वन सेकंड में यहाँ कितने फोटोन आ रहे हैं, कितने फोटोन आपतित हो रहे हैं, यहाँ कितने फोटोन आपतित हो रहे हैं। मान लो मैं बोलता हूँ कि फिर सर यहाँ पर 50 फोटोन आ रहे हैं, तो 50 फोटोन इंसिडेंट हो रहे हैं। तो change in intensity per unit distance, जब वो छोटी सी डिस्टेंस देखते हैं ना अपने, वो पर यूनिट डिस्टेंस, सर ये तो आप करवा चुके हो कि पर यूनिट डिस्टेंस में कितनी लाइट का एब्जॉर्प्शन हुआ, कितना इंटेंसिटी में चेंज आया, उसको आपने डी आई से डिनोट किया था। डी आई से change in intensity upon D change in, change in distance, यानी चेंज इन उसकी थिकनेस, तो वो नेगेटिव आया था, जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी के।
है ना, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था। ये रेशियो निकाला था कि with the respect of thickness, जैसी जैसे थिकनेस बढ़ती जाती है वैसे वैसे चेंज इन इंटेंसिटी नेगेटिव होती जाती है, इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आता रहता है, और जो कि इंसिडेंट, इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये बात Lambert ने बताई थी, है ना। Lambert ने ये बात बताई थी कि मतलब ये है, Lambert ने ये बात बोली थी अगर मान लो कोई 50 फोटोन आ रहे हैं, 50 फोटोन यहाँ पर आपतित हो रहे हैं, इंसिडेंट हो रहे हैं, तो 50 में से 1 सेंटीमीटर वाली लेंथ ने 40 फोटोन, अ, क्या किया, 10 फोटोन को एब्जॉर्ब कर लिया। अब कितने फोटोन रह गए पेंडिंग, कितने रह गए, 40 रह गए। मान लो मैं इसको वन, वन एरिया में बांट लूँ तो यहाँ पर 50 फोटोन आए, 10 फोटोन यहाँ एब्जॉर्ब कर लिए, तो यहाँ पर कितने रह गए 40, 40 में से 10 यहाँ एब्जॉर्ब कर लिए, यहाँ कितने रह गए 30, है ना, तो 30 में से 10 यहाँ एब्जॉर्ब कर लिए, 20 रह गए। तो ये इंसिडेंट लाइट जो है, इंसिडेंट लाइट इसके लिए इनिशियल इंसिडेंट लाइट क्या है 50 फोटोन, इसके लिए इनिशियल इंसिडेंट लाइट क्या है 40 फोटोन, इसके लिए क्या है 30 फोटोन, है ना। तो अलग अलग इंटेंसिटी, अलग अलग इनिशियल इंटेंसिटी चेंज होती जा रही है पर सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में, पर सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में, तो इंटेंसिटी डिक्रीज हो रही है, जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी है, जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी है, decrement of intensity directly proportional of incident light with to respect of thickness minus में। ये बात हमने की थी, ये बात हमें Lambert ने बताई थी। अब बात आती है आगे कि sir हमें Beer ने क्या बताया, Beer ने ये बात बोली, Beer ने ये बात बोली जब आप सी कंसंट्रेशन वाला कोई सॉल्यूशन फिलअप करते हैं, जैसे मान लो मैंने के एम एन ओ फोर जो कि एक कलरफुल सॉल्यूशन है, मैंने उसको डिप कर दिया, तो मैंने उसको डिप कर दिया, तो ये कहता है कि जैसे जैसे कंसंट्रेशन में चेंज आएगा या कंसंट्रेशन में चेंज, कंसंट्रेशन में चेंज जो आएगा वो इंटेंसिटी में भी चेंज लेकर के आएगा, यानी वो इंटेंसिटी को एब्जॉर्ब करेगा, इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आएगा, वो विद रिस्पेक्ट टू कंसंट्रेशन आएगा, कंसंट्रेशन के चेंज के रिस्पेक्ट में आएगा, और वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी के। तो अगर कंसंट्रेशन बढ़ रही है, अगर आप कंसंट्रेशन ब-, बढ़ा रहे हो तो एब्जॉर्प्शन बढ़ रहा है, एब्जॉर्प्शन बढ़ रहा है तो इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट बढ़ रहा है, इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट अगर बढ़ रहा है इसका मतलब इंटेंसिटी डिक्रीज हो रही है, इंटेंसिटी डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब आई की वैल्यू डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब ये भी वैल्यू तो डिक्रीज हो रही है, है ना, ये वैल्यू डिक्रीज हो रही है। ये बात Beer ने बताई, ओनली Beer ने सिर्फ और सिर्फ ये बताया कि मैं medium जो ले रहा हूँ उसमें सॉल्यूशन भर रहा हूँ, इसकी कंसंट्रेशन सी है और सी सांद्रता वाला विलयन भर रहा हूँ उसके अंदर मैं, और वो लाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है। अगर आपने सांद्रता में परिवर्तन कर दिया तो उसकी लाइट की इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आएगा जो कि इंसिडेंट लाइट के समानुपाती होगा, ये बात बोली है। व्हेन ए मोनोक्रोमेटिक, अब इसकी डेफिनेशन पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, Beer law की डेफिनेशन पढ़ने जा रहे हैं। When a monochromatic radiation is pass through a transparent medium, rate of decrease in the intensity of radiation with the concentration of medium is directly proportional to the intensity of incident light. तो बात यहाँ पर कंसंट्रेशन की कर रहा है। जब एक वर्णीय प्रकाशीय विकिरण को पारदर्शी माध्यम में से गुजारा जाता है तो माध्यम की सांद्रता के सापेक्ष, यहाँ पारदर्शी से मतलब ये नहीं है आर पार दिखे, चाहे वो सॉल्यूशन रंगीन हो, पारदर्शी माध्यम से गुजारा जाता है तो माध्यम की सांद्रता के सापेक्ष विकिरण की तीव्रता में कमी प्रकाश की तीव्रता के समान बात होती है। तो सांद्रता की बात की, यहाँ उसने सॉल्यूशन की बात की है बच्चों, ये Beer law है। समझ में आ गई बच्चों बात? अब हुआ क्या, Beer ने एक काम किया, Lambert law को भी अपने साथ मिला लिया और Beer Lambert को मिलाकर के एक मॉडिफाइड नियम बना, रूल बना, जिसको बोला गया Beer Lambert law. अब Beer Lambert law क्या बोलता है, सिंपल सी बात है, सारी चीजें जोड़ते जाओ। Beer Lambert ये बोलता है कि change in intensity, Beer Lambert law बोलता है बच्चों कि change in intensity with respect to, with respect to thickness directly proportional to concentration and incident light की इंटेंसिटी, है ना। ये रेशो, ये एक इसने एक क्या दिया, एक फॉर्मूला दिया, एक रिलेशन दिया, किसके बीच में, कंसंट्रेशन के बीच में और, और थिकनेस के बीच में। ये कहता है कि थिकनेस के चेंज इन थिकनेस यानी मोटाई के रिस्पेक्ट में जो डिक्रीमेंट आता है, माइनस का सिंबल लगा दो, जो डिक्रीमेंट आता है इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी में, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है concentration of the solution. Concentration of the solution ये चेंज नहीं करेगा। अब, अब इसने कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन फिक्स कर दी, कांस्टेंट कर दी, और इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, तो कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है। मतलब कंसंट्रेशन भी अगर आपने कुछ कोई सॉल्यूशन भर दिया, मतलब कहने का मतलब यह है कि Beer ने सिर्फ सॉल्यूशन से इंट्रोड्यूस करवाया, Lambert ने सॉल्यूशन की बात ही नहीं की थी, इसने इसके अंदर सॉल्यूशन डाल दिया। तो सॉल्यूशन भी कहता है कि वो लाइट को एब्जॉर्ब करता है, सॉल्यूशन भी, सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन भी रिस्पॉन्सिबल है लाइट एब्जॉर्प्शन के लिए, है ना। तो ये रिलेशन दिया इसने Beer Lambert law ने। अगर Beer Lambert law को कंप्लीटली पढ़ें अपने, इसको समराइज करें, when a monochromatic light is pass through a solution the decrease in intensity of light with the thickness of the solution is directly proportional not only to intensity of the incident light but only but also to the concentration C of the solution. ये कहता है कि सिर्फ और सिर्फ उसी पे डिपेंड नहीं करता, इंसिडेंट लाइट की, इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी आपतित विकिरण की तीव्रता पर ही निर्भर नहीं करता, बल्कि ये उसकी कंसंट्रेशन पर भी डिपेंड करता है। ये बात समझाने की कोशिश की है। ये एक प्रकार का, एक प्रकार का ये मान लो कि सारों ने क्या किया, कट कॉपी पेस्ट किया और ये नियम बना दिया। सिंपल सी बात की है। Beer ने क्या किया, Lambert law लिया, अपना law लिया, सारा को मिला दिया और काम नहीं किया और बोल दिया कि ये law Beer Lambert law कहलाया। तो कोई सिंपल सी बात नहीं, वही बात है, वही बात को बार बार रिपीट हो रही है। चलें आगे। तो ये वाला रिलेशन आ गया बच्चों, सिंपल सी बात है, इसको नोट कर लो रिलेशन को कि ये अब इसमें सिर्फ एक सी वर्ड ऐड कर दिया, बाकी सब कुछ सेम है कि कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करेगा।
कंसंट्रेशन के भी समानुपाती होगा। ये बात बोलिए, इसको नो-, बच्चों नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। बच्चों अभी नोट्स मत बनाओ, नोट्स आप बाद में बनाना, पहले आप देखते रहो चीज़ों को, चीज़ों को समझो आप। बच्चों अब इसमें हमने फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं कैलकुलेशन करने के लिए। मान लो मैंने K M N O four solution भर लिया, आप BSc लैब में प्रैक्टिकल कर रहे हो, BSc लैब में आप अपने प्रैक्टिकल तो को अपने करते ही करते होते हैं ना, BSc लैब में प्रैक्टिकल तो करते ही करते होते हैं ना। तो इसका मतलब ये हम समझने जा रहे हैं आगे, आगे इसका फॉर्मूला ड्राइव करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमने क्या लिखते हैं, D I minus D I upon D X का मतलब क्या होता है कि change in intensity with respect to thickness is directly proportional to the concentration as well as intensity of incident light. मतलब कि किसी भी आपतित विकिरणों की तीव्रता में कमी उसकी मोटाई के सापेक्ष सांद्रता के और, और उसकी तीव्रता के भी समानुपाती होती है, अगर हम बात करें तो। ठीक है, अब बात करने जा रहे हैं, आपको बताया कि जैसे ही इसका प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हैं, समानुपातिक स्थिरांक का साइन हटाते हैं, तो अल्फा आ जाएगा, ये अल्फा आ गया। ठीक है, ये अल्फा लगा दो, D I upon D X is equal to minus alpha C I, इसको दे दो इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ओके, डी अब क्या करते हैं कि सेम उसके आई के भाई को, उसके भाई को नीचे ले आओ, सेम, सेम सेम टर्म्स को अपने एक साथ कर देते हैं। डी आई अपॉन के अपॉन में आई ले आते हैं, डी आई के बटा में आई ले आते हैं। आपको पता है कि सेम सेम जितनी भी सिमिलर टर्म्स होती हैं, जब डेरिवेशन कर रहे होते हैं तो सिमिलर टर्म्स को हम इक्वल ले आते होते हैं, उसके नी-, उसके एक साथ कर देते हैं उसको। तो मैं ले आया, इसको दे दो इक्वेशन नंबर टू और डी एक्स को यहाँ ले जाओ, इक्वेशन नंबर टू दे दी। हम फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं सिंप्लीफाई करने के लिए और न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए। चलिए आगे। अब मैंने क्या किया, डेरिवेशन कर दिया, मैंने इसका इंटीग्रेशन कर दिया, सॉरी इंटीग्रेशन कर दिया। इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करने पर लिमिट क्या लगा दी मैंने, मैंने लिमिट क्या लगाई है, इस वाली इक्वेशन को मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ, इस वाली इक्वेशन को मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ। मैंने लिमिट क्या लगा दी बच्चों, आपको पता है कि जो इंटेंसिटी है, जो उसकी इनिशियल इंटेंसिटी है वो आई नोट है। आफ्टर सम टाइम बाद उसकी इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आने के बाद उसकी इंटेंसिटी क्या रहेगी, आई रहेगी। इनिशियल इंटेंसिटी आई नोट है और आफ्टर सम टाइम बाद उसकी इंटेंसिटी क्या रहेगी, आई रहेगी। आपको पता है कि इनिशियल जो उसकी मोटाई है, जो उसकी थिकनेस है, वो x is equal to zero है, एक्स इक्वल टू जीरो है। लेकिन आफ्टर जैसे ही वो एब्जॉर्प्शन शो करेगा, जैसे ही वो आपतित विकिरणें उसमें अवशोषित होंगी, तो कुछ समय बाद वो पूरी की पूरी लाइट को जब एब्जॉर्ब कर लेगा तो x is equal to B length पार कर लेगा, बी लेंथ पार कर लेगा, बी लंबाई पार कर लेगा। मैंने यहाँ पर x is equal to B मान ली, पूरी लेंथ को मैंने बी मान लिया, मैं यहाँ पर एक्स नहीं मान रहा, जबकि मैंने लास्ट लेक्चर में मैंने, मैंने एक्स माना था, अब मैं यहाँ पर बी मान रहा हूँ। ये आपकी इच्छा, जो मर्जी मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने क्या किया, ये देखो आते हैं डायग्राम में, मैंने इस लेंथ को मान लिया बी, टोटल लेंथ जो है x is equal to B है ना, और आपको पता है कि इनिशियल इंटेंसिटी आई नोट है और जो ये वाली इंटेंसिटी वो आई है, है ना। तो initial intensity I naught, initial और फाइनल इंटेंसिटी आई, और उसके बाद आपको पता है कि x is equal to zero है यहाँ पर। जब ये लाइट इंसिडेंट हुई थी तब x is equal to zero था, जैसे इसने पार किया तो x is equal to b हो गया। तो ये मैं लिमिट लगाने जा रहा हूँ, है ना। सबसे पहले मैंने क्या किया, I is equal to I naught और two I is equal to I, मैंने ये वैल्यू पुटअप कर दी। x is equal to zero, पहले जीरो थी जब लाइट एब्जॉर्ब नहीं हुई थी, after absorption x is equal to b हो गया, मतलब b length तक उसने लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया। ओके, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसका इंटीग्रेशन करने जा रहा हूँ। डी आई अपॉन आई के रिस्पेक्ट में आई नोट से लेकर के लिमिट लगा करके आई तक लगा रहा हूँ। इनिशियल इंटेंसिटी से फाइनल इंटेंसिटी तक मैं इसका लिमिट लगाते हुए इंटीग्रेशन कर रहा हूँ। आपको पता है कि अल्फा कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है, तो ये बाहर आ जाएगा, इसका तो कोई इंटीग्रेशन होता ही नहीं है, सब पता है आपको। तो जीरो से अब इसकी लिमिट जीरो से लेकर के जीरो लेंथ से लेकर के बी लेंथ तक मैं इसकी लिमिट लगा करके इसका इंटीग्रेशन कर रहा हूँ। आपको ये बात पता है, सिंपल सी बात पता है कि फॉर्मूला होता है, अ, integrate, integrate one by x d x का अगर आप इंटीग्रेशन करते हो तो एल एन एक्स आ जाता होता है, ये फॉर्मूला होता है, इसको बोलते हैं लॉग एक्स बोलते हैं, जो कि एक नेचुरल लॉग है, नेचुरल फॉर्म ऑफ लॉग है, है ना, एक लॉगरिथम की नेचुरल फॉर्म है। तो इसको सॉल्व किया तो एल एन आई आ गया, ये वाली बात आ गई यहाँ पर, है ना, एल एन आई आ गया। आपको पता है कि इसकी लोअर लिमिट क्या है, आई नोट, अपर लिमिट क्या है, आई, तो is equal to alpha C, alpha C bracket close, तो x की अपर लिमिट क्या है बी और लोअर लिमिट क्या है जीरो। आपको पता है कि अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को माइनस करते होते हैं, मैंने क्या किया, अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को माइनस कर दिया, एल एन आई यानी फाइनल में से इनिशियल को माइनस कर दिया, यानी अंतिम में से प्रारंभिक को माइनस कर दिया, तो L N I minus L N I naught minus is equal to will be is equal to alpha C B minus zero, B minus zero के तो बी आ गया, तो अल्फा सी बी आ गया यहाँ पर। और आपको पता है कि L N A minus L N B जो होता है वो ए अपॉन बी में कन्वर्ट हो जाता होता है, ये लॉग का फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी मतलब ए अपॉन बी। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, L N I upon I naught आ गया, is equal to minus alpha C B आ गया, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर माइनस के सिंबल को खत्म करने के लिए मैंने क्या किया, इसको पलटा खिला दिया, किसको, इसको L N I naught upon I alpha C B आ गया। इसको इक्वेशन नंबर दो 3rd. ये क्यों कर रहे हैं, हमें सिंप्लीफाई करके एक फॉर्मूला निकालना है, वो फॉर्मूला हमारे न्यूमेरिकल को सॉल्व करेगा। आपका काम यहीं तक ही है कि आपने सिर्फ फॉर्मूला ड्राइव करना है और इसको एग्जाम में लिख करके आना है, बस। अब इस एल एन को मैं लॉग में कन्वर्ट कर रहा हूं। आपको पता है किसी भी नेचुरल लॉग को लॉग बेस 10 में कन्वर्ट करने के लिए 2.303 से मल्टीप्लाई करते हैं, 2.303 से मल्टीप्लाई कर दिया, 2.303 log base 10 I naught upon I is equal to alpha C B आ गया। यहां तक समझ में आई बात बच्चों?
बच्चों यहाँ तक समझ में आया? मैं एक एक चीज़ इसलिए करवाता हूँ, कुछ मेडिकल के स्टूडेंट से पिछली बार मेरे पास मैसेज भी आया था कि उनको physical chemistry BSc first year में पिछली बार समझ नहीं आई थी, इसलिए मैं चाहता हूँ कि ईच एंड एवरी स्टूडेंट को एक एक बात समझ में आए, क्योंकि हमारा बैकग्राउंड मैथ का नहीं होता। जिन कुछ बच्चों के कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका बैकग्राउंड मैथ से नहीं होता है, तो उनको एक एक चीज़ क्लियर करनी होती है, बैकग्राउंड नहीं होता है कई बार, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हमें कोई कोई शर्म वाली बात नहीं, हमें सीखना है चीज़ों को, हमें करना है बस। तुम class लगाओ, तुम सुनो, सिर्फ सुनो एक बारी, सिर्फ देखो, बाद में जब तुम्हें टाइम मिले तो नोट करते रहना। एक बार class जरूर लगाओ आधे घंटे के लिए, सिर्फ आधे घंटे की class लेता हूँ मैं, और आधे घंटे में आपका लेक्चर कंप्लीट हो जाता होता है। चलिए आगे, तो ये हमने कन्वर्ट किया था। अब मुझे अल्फा, अल्फा की वैल्यू चाहिए, तो अल्फा की वैल्यू को लाने के लिए मैंने क्या किया, सी और बी को इसके अपॉन में ले गया, इसके अपॉन में ले गया, ये देखो ये, ये फॉर्म, फॉर्म बन गई। तो अल्फा इज इक्वल टू क्या आ गया, two point three zero three upon में B into C log base ten I naught upon I. ये वाली सेम इक्वेशन को मैंने यहाँ सी बी को नीचे ले गया, इसके, इसको दे दो इक्वेशन नंबर फोर। ओके, इसको दे दो इक्वेशन नंबर फोर। चलें आगे, चलो। अब ये आपको पता है कि अल्फा अपॉन 2.303 को एक कांस्टेंट और बनाया जाता है, इसको मैंने एक कांस्टेंट में कन्वर्ट कर दिया कैलकुलेशन को इजी करने के लिए। इसको बोलते हैं एफ साइलोन। क्या बोलते हैं? एफ साइलोन। एफ साइलोन का सिंबल क्या होता है? ये होता है। एफ साइलोन में कन्वर्ट कर दिया इस पूरे को, इसको नोट कर लो बच्चों, एफ साइलोन में कन्वर्ट कर दिया। अब epsilon is equal to value क्या आ गई, one upon B C log base ten I naught upon I. ये देखो यहाँ किया था मैंने, मैं क्या, मैंने क्या किया, 2.303 को इसके अंडर में ले गया, अल्फा, अल्फा के अंडर में ले गया 2.303। इसको मैंने मान लिया एफ साइलोन। एफ साइलोन क्यों? क्योंकि मेरी वैल्यू, मेरी कैलकुलेशन इजी हो जाए, तो इसको बोला गया epsilon one upon B into C log base ten I naught upon I. अब एफ साइलोन होता क्या चीज़ है? मोलर एब्जॉर्प्टिविटी कॉफिशिएंट, इसको मोलर अवशोषण गुणांक कहा जाता है। बी क्या है बच्चों? थिकनेस, थिकनेस यानी उसकी लेंथ, किसकी लेंथ? medium की लेंथ। सी क्या है? कंसंट्रेशन। लॉग क्या है? लॉगेरिथम है ना, लॉगेरिथम है। आई नोट क्या है? इनिशियल इंटेंसिटी। ये क्या है? Intensity after absorption, intensity after absorption, अवशोषण के बाद की तीव्रता। चलें आगे, एफ साइलन ये आ गया, epsilon is equal to one upon B C और log base ten I naught upon I आ गया। तो अब मैं इस बी सी को इसके अंडर ले जाऊंगा तो ये बन जाएगा ई बी सी। ई मतलब एप्सिलॉन, बी मतलब थिकनेस, सी मतलब कंसंट्रेशन, जो कि सारी वैल्यू कांस्टेंट है। एप्सिलॉन भी कांस्टेंट है, बी भी कांस्टेंट है, सी भी कांस्टेंट है। इसको मैं कंप्लीटली एक ऐसा कांस्टेंट में कन्वर्ट कर दूंगा जिसको बोलेंगे ए। ई बी सी को एप्सिलॉन, एप्सिलॉन और बी और सी तीनों के तीनों कांस्टेंट है, इस तीनों को मैं एक कंप्लीटली वन कांस्टेंट में कन्वर्ट कर दूंगा ए, कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए। ये ए क्या मतलब है? एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू कांस्टेंट रहेगी, है ना। तो इसको मैंने ए में कन्वर्ट कर दिया। कर दो बच्चों आप भी, पहले बी सी को यहाँ ले जाओ और ई बी सी को ए में कन्वर्ट कर दो, तो वैल्यू तो वही रही ना, log base ten I naught upon I. तो A is equal to log base ten I naught upon I. इसको दे दो इक्वेशन नंबर फिफ्थ, इसको दे दो इक्वेशन नंबर फिफ्थ। तो A will be is equal to, तो absorption will be is equal to log base ten I naught upon I is equation number five. इसका मतलब ये एब्जॉर्प्शन का मतलब क्या है? एब्जॉर्प्शन का मतलब है कि यहाँ पर कितना एब्जॉर्प्शन हुआ है, कितनी वैल्यू एब्जॉर्ब हुई है, कितना अवशोषण हुआ है, हाउ मच एब्जॉर्प्शन, वो वैल्यू को क्या बोलते हैं अपने ए बोलते हैं। और जो मैंने पीछे करवाया था एप्सिलॉन, इसको बोलते हैं मोलर एब्जॉर्प्टिविटी कांस्टेंट, या इसको तुम बोल दो मोलर एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट। इसको आप एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट भी बोल सकते हैं। एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट यानी मोलर विलोपन गुणांक, hindi में बोले तो मोलर विलोपन गुणांक भी आप बोल सकते हो। ओके बच्चों, तो ए का मतलब समझ में आया बच्चों आपको कि ए का मतलब है कि मीन कितना एब्जॉर्प्शन हुआ है, कितनी वैल्यू डिपेंड कर रही है, है ना। तो ये बात होती है इसमें बच्चों। ये देखो यहां तक बात समझ में आई, चले आगे। ये आई नोट का मतलब क्या है? इनिशियल इंटेंसिटी। आई का मतलब क्या है? फाइनल इंटेंसिटी। पहले कितनी थी अब कितनी रहेगी आफ्टर एब्जॉर्प्शन, ये मतलब है इसका। आई नोट का मतलब है इनिशियल प्रारंभिक तीव्रता, ई का मतलब है अंतिम तीव्रता, मतलब उसने इतनी तीव्रता एब्जॉर्ब कर ली। अगर आपको निकालना हो तो आई में से आई नोट को माइनस कर दो तो आपको एब्जॉर्प्शन की वैल्यू आ जाएगी। इसका मतलब क्या हम ट्रांसमिटेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं क्या? ट्रांसमिटेंस की कितनी वैल्यू ट्रांसमिट हुई है निकाल सकते हैं ना, निकाल सकते हैं बच्चों कि ये थी इसकी इनिशियल वैल्यू, ये इसकी फाइनल वैल्यू है, तो हम उसके रिस्पेक्ट में ट्रांसमिटेंस की वैल्यू यानी कितनी पारगम्य हुई है तीव्रता, कितनी तीव्रता पारगम्य हुई है। इसका मतलब ये है कि अगर मुझे ये IT की वैल्यू निकालनी हो तो मुझे पता है कि ये इनिशियल वैल्यू है, ये इसकी फाइनल वैल्यू है, आई इनिशियल आई फाइनल। तो अगर मैं फाइनल में से आई फाइनल में से इनिशियल को माइनस कर दूंगा तो ये वैल्यू आ जाएगी IT की। अगर मैं इसका रेशो निकाल लूँ, अगर मैं इसका रेशो निकाल लूँ, रेशो कैसे निकालूंगा, मुझे IT की वैल्यू निकालनी है तो मैं इसका रेशो निकाल सकता हूँ कि इनिशियल वैल्यू इतनी थी, फाइनल वैल्यू इतनी है, तो इसका मतलब मेरी IT की वैल्यू आ जाएगी। क्या ये बात सही है बच्चों? बात समझ में आई क्या कि मेरी इनिशियल वैल्यू क्या थी इतनी, मेरी फाइनल वैल्यू क्या है इतनी, और तो उसकी रिस्पेक्ट में मैं IT की वैल्यू यानी ट्रांसमिटेंस की वैल्यू निकाल सकता हूँ।
इनिशियल इतनी, फाइनल इतनी, अगर मैं इसका रेशो निकालूं तो मैं ट्रांसमिटेंस निकाल सकता हूँ। उसका ट्रांसमिटेंस का मतलब होता है पारगम्यता निकाल सकता हूँ, पारगम्यता वाली तीव्रता निकाल सकता हूँ। तो अब मैं वो बात कर रहा हूँ, टी इज इक्वल टू क्या आएगा, आई अपॉन आई नोट, मतलब उसकी इनिशियल वैल्यू इतनी है, उसकी फाइनल वैल्यू इतनी है। अगर मैं इसका रेशो निकालूं, अनुपात निकालूं ना बच्चों, तो मैं ट्रांसमिटेंस की वैल्यू निकाल सकता हूँ, पारगम्यता की वैल्यू निकाल सकता हूँ। T is equal to transmittance, पारगम्यता, कितनी तीव्रता पारगम्य हुई है, वो फॉर्मूला हमने ड्राइव कर लिया, वो फॉर्मूला हमने निकाल लिया। अगर मैं इसका लॉग कर दूँ, लॉग बेस टेन कर दूँ, तो log base ten is T, log base ten of T is equal to log base ten of I upon I naught, ये हो गया है ना। मैंने क्या किया, इसको एक बार पलटा खिला दिया और यहाँ पर माइनस का सिंबल ले आया, क्योंकि माइनस का मतलब सिंबल शो करता है कि वो उसकी इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आ रहा है। तो log base ten is equal to minus A आ गया, log base ten is equal to minus A आ गया कैलकुलेशन को ईजी करने के लिए। तो ये वैल्यू आ गई log base ten T, log base ten of T is equal to minus A, minus A का मतलब क्या है, अब्जॉर्प्शन को शो कर रहा है ये। तो टी इज इक्वल टू क्या आ गया, टेन की पावर माइनस ए। आपको पता है कि लॉग बेस टेन को अगर मैं एंटी लॉग में लिखूं, एंटी लॉग के फॉर्म में कैसे लिखेंगे, टेन की पावर माइनस ए। तो यहाँ पर क्या ये लॉग का सिंबल हट जाएगा, तो टी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन की पावर माइनस ए, वो यहाँ मैंने की है। ओके, तो आपको पता है कि ए की वैल्यू क्या थी, हमने हम पीछे निकाल करके आए हैं इक्वेशन नंबर, इक्वेशन नंबर फिफ्थ में निकाल करके आए हैं अपने कि ए की वैल्यू क्या थी बच्चों अपनी, जल्दी बताओ ए की वैल्यू क्या थी अपनी, ये थी, ये हम निकाल करके आए हैं। तो वो ए की वैल्यू हमने यहाँ पुटअप कर दी, ये रही, यहाँ मैंने पुटअप कर दी। तो T is equal to ten to the power minus epsilon B into C, ये मैंने लिख दिया। अब आपको पता है ट्रांसमिटेंस का मतलब क्या होता है, आई अपॉन आई नोट होता है। अगर इनिशियल इंटेंसिटी और फाइनल इंटेंसिटी का रेशियो निकाल दो तो आप ट्रांसमिटेंस की वैल्यू निकाल सकते हो, आप I T की वैल्यू निकाल सकते हो, आप ट्रांसमिटेंस की इंटेंसिटी निकाल सकते हो। तो आई नोट अपॉन आई नोट की वैल्यू रख दी मैंने, तो ये आई नोट को मैं यहाँ ले गया इसके सिंबल में, तो I is equal to I naught ten to the power epsilon B into C, ये हमारा फाइनलाइज फॉर्मूला निकल के आ गया। इस फॉर्मूले से हम सभी न्यूमेरिकल, कुछ न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं और काफ़ी कैलकुलेशन को ईजी कर सकते हैं। हमारा प्रैक्टिकल जब BSc में होता है तो उससे हम इसकी फॉर्मूले से हेल्प से हम ये काम कर सकते हैं। ये हमने फॉर्मूला ड्राइव किया बच्चों। यहाँ तक किसी को डाउट हो तो बताओ। ये आपका Lambert law खत्म हुआ, आपका Beer law खत्म हुआ, आपका Beer Lambert law खत्म हो गया। आज से आपका एब्जॉर्प्शन ऑफ law खत्म हो गए हैं। बच्चों को डाउट हो तो बताओ कमेंट सेक्शन में, जल्दी जल्दी बताओ। सारे जिन्हें ये लेक्चर लगाएंगे BSc BEd 3rd year and BSc 2nd year, मैं अटेंडेंस चेक कर रहा हूं बच्चों आपकी बारीकी से, एक एक बच्चे का ऑब्जर्व कर रहा हूं मैं। और अटेंडेंस मस्ट बी कंपलसरी। अगर आप उस टाइम पे class नहीं लगा पाते जिस टाइम मैंने बोला है, तो कम से कम class शाम को लगा लो, उस डे में तो कंप्लीट कर लो। उस डे में नहीं लगा सकते तो कल लगा लो, लेकिन विद इन टू डेज में अपनी class को कंप्लीट कर दो। मैंने आप पे कोई प्रेशर नहीं बनाया, कोई दाब नहीं डाला है मैंने आप पे। बच्चों ये समझ में आया जी, डेरिवेशन समझ में आया आपको? चलें आगे। ओके, तो ये बात कंप्लीट हुई, हमारा Lambert law, Beer law, Beer Lambert law हमारे कंप्लीट हुआ आज। तो ये हमारा law ऑफ एब्जॉर्प्शन कंप्लीट हुए बच्चों। कल हम नया टॉपिक करेंगे। आपकी नेक्स्ट class जब भी होगी, मंडे को या ट्यूसडे को या वेडनेसडे को, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। विद इन वन वीक में हमारे थ्री से फोर लेक्चर होते हैं, ये मैंने प्रॉमिस किया हुआ है। तो थ्री से फोर लेक्चर आपके हुए होंगे और बिना प्रेशर के आपके काम करेंगे। और कोई सिलेबस की चिंता मत करो, अभी बहुत टाइम पड़ा है अभी तो। अभी तो कई कॉलेजों ने अभी तो स्टार्ट भी नहीं किया। चले बच्चों आगे, थैंक यू बच्चों, बाय बच्चों, मिलते हैं फिर, शाबाश। सिर्फ और सिर्फ थर्टी मिनट की class है ये। अगर आप थर्टी मिनट की class भी नहीं लगा पाते तो फिर प्रॉब्लम है बच्चों, आप में प्रॉब्लम है। मैं तो पूरी इसमें कर रहा हूँ आपके लिए, आपको करना पड़ेगा ये चीज़। सिर्फ सुनना है आपको, वीडियो चला करके छोड़ दो, सुनते रहो सुनते रहो सुनते रहो, कम से कम कुछ तो दिमाग में जाएगा आपके, कुछ तो फ़ायदा होगा आपका, लॉस नहीं होगा। ओके बच्चों, बाय, थैंक यू।